ओम्जान्थिम संगम युग पर भग्यवान आत्माओं को प्रभू मिलन हुआ है और जो इस अन्मौल समय को योही गवाँ देते हैं उनको तो कोई भी बुद्धिमान नहीं कहेगा विचार कर लें भगवान भग्यवान ने आया है वो हमें अपने सर्व खजाने देने आया है सक्तियों से भरभूर करने आया है जो जो हमने भग्ति मार्ग में मांगा था वो सभी कुछ देने आ गया है क्योंकि उसे पता है हमने क्या मांगा था तो बुद्धी मानी और समझदारी इसी में है कि हम स्वयम को चार ओर से समेट कर वियर्थ से मुख्त करके बावा की याद में मगन होकर उससे सर्वस्व प्राप्त कर लें वियर्थ में तो कोई आन्द नहीं है वियर्थ तो मनुस को भटका देता है उसके मन को विचलित कर देता है इस अंसार में समस्याएं तो पहले ही बहुत है मन उसका मन तो पहले ही बहुत परिशान रहता है अब भी भगवान को पाकर भी यदि हम साक्षी ना हुए यदि हमने दूसरों की चिंताएं करना ना छोड़ा तो भला हमारा कल्यान कैसे होगा बहुत अच्छी तरह इस गुईयरैस को जान लें यदि हम स्वयम की चिंता करेंगे अर्थात अपने स्रेस्ट पुटसार्थ करने की चिंता करेंगे अर्थात जो कुछ बाबा ने हमें कहा है उसे संपोर्ण रूप से करने की चिंता करेंगे प्रतिग्या करेंगे तो हमारी सभी चिंताइं समप्त हो जाएंगी और आपके परिवार की कामदंदों की चिंता स्वयम भगवान को होगी लेकिन जब आप उनकी चिंता में लगे रहते हैं तो बाबा सोचता है, फिर इने ही लगे रहने दो, मैं इनकी चिंता क्यों करूं, उसका ध्यान किसी और की और चला जाता है, तो आईए हम सभी, बाबा की याद में मगन होकर, इस संगम युक के अनमौल काल को आनंदो में व्यतीत करें, कितना बड़ा भग्य है हमारा, सम्मुक भगवान बैठ कर हमें पढ़ाते हैं, वो हमें घर ले जाने के लिए आ गए हैं, कितनी बड़ी चीज है, रोज सबेरे, ह हम से मिलन करने आ जाते हैं, हमें जगाने आ जाते हैं, हमें बहुत सुख देने, हमारे दुखों को हरने, हमारे दुखों के आंसु पहुचने के लिए आ जाते हैं, फील करें उनके इस परम पवित्र प्यार को, जो वो हमें दे रहे हैं, तो अपने को चैक कर लें, ऐसे सु अटक तो नहीं गए हैं, हम कहीं अटक तो नहीं गए हैं, या कहीं लटक तो नहीं गए हैं, इन सब से हमें मुक्त होना है, देधारियों से प्यार तो हम जनम जनम करते आए हैं, अब यदि देधारियों से प्यार करते रहेंगे, तो वास्तों में रहस्त तो यही है, के बाद किसी भी जनम में हमें सच्चा प्यार देधारियों से प्राप्त नहीं होगा और जो इस समय स्वयम को प्रभू प्रेम में मगन कर देंगे उन्हें जनम जनम देधारियों का भी निस्वार्थ प्यार मिलता रहेगा इसलिए समय के महत्तों को समझते हुए अपने संपुर्ण प्यार को एक में डाइवर्ट कर दें जितना प्यार हम देधारियों से करते हैं उतना प्यार यदि परमपिता से करें तो कमाल हो जाए तो आईए हम चेक करें हम कहां चले गए हैं हमारा inner world कैसा है हमारे मन में क्या-क्या चलता है हमारी feelings, हमारी भावने, हमारी attitudes कैसे हैं, उसको सुद्ध करें, positive करें, प्रेम से भरपूर करें, तो ये जीवन की यात्रा बहुत ही सुखद हो जाएगी, अपने से बात करें, हम जो बुद्धीमान हैं, हम यदि जीवन का सुख प्राप नहीं करेंगे, तो भला कौन करेगा, जिनको भगवान साथ दे रहा है, वही यदि सुखी नहीं होंगे, तो भला कौन होगा, तो आईए आज हम सभी सारा दिन इस स्वमान का अभ्यास करेंगे, मैं जहान का नूर हूँ, सर्ष्टी का आधार मोर्त और उद्धार मोर्त हूँ, हमारे एक संकल्प का प्रभाव सम संसार में फैलता है, हमारी स्थिती का प्रभाव समस्थ संसार तक जाता है, हम आधार मोर्त हैं, और योग की बहुत अच्छे डिल करेंगे, मैं आत्मा इस देह से निकल कर चली परमधाम, बाबा को टच किया, उससे सक्तियां भरी, और वापिस इस देह में आ गई, बार करते रहेंगे, तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम श्यान्ति